नमस्ते, हमारी बातचीत के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत। इस समय संसद का शीतकालीन जो सत्र चल रहा है उसमें कई सारे विधेयक आने हैं। ये विधेयकों से ज्यादा हालाँकि ये सत्र जो है वो सांसदों के निलंबन को लेकर के चर्चा में है, पर सांसदों के निलंबन की बातचीत खूब हो रही है। इस बीच में सरकार जो विधेयक ला रही है, जो विधेयक पास करवा रही है और जो विधेयक पास हो रहे हैं, उनका हमारे और आपके ऊपर क्या असर होना है, ये बात कहीं ना कहीं छुपी सी रह जा रही है। ये बात हमारे और आप तक नहीं पहुँच पा रही है। आज की इस बातचीत में हम कुछ ऐसे ही बिलों की बात करेंगे, खास करके कुछ वो बिल जो हमारे और आपके हर चीज को नियंत्रित करने के लिए लेकर के आया जाना जैसा प्रतीत होता है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज पूरी की पूरी बात जो है वो डिजिटल होती जा रही है। डिजिटल की, डिजिटल को बढ़ावा देने की बात सरकार भी कर रही है और हमारा और आपका डिजिटलीकरण भी उसी गति से होता चला जा रहा है। आज हम और आप एक दूसरे से बात करने के लिए डिजिटल माध्यमों का उपयोग करते हैं, लेन देन के लिए डिजिटल माध्यमों का उपयोग करते हैं, तमाम तरीके की अपने जो मूवमेंट्स हैं उनको शेयर करने के लिए तमाम पब्लिक प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करते हैं। इन सबके इन सबके लिए ये जो सारी चीजें आती हैं वो दूरसंचार के अंतर्गत आती हैं और दूरसंचार विधेयक 2023 इस सत्र में जो है वो केंद्र की सरकार लेकर के आ रही है, उसको पास कराने की बात हो रही है। क्या कुछ बदल जाएगा इस विधेयक से, क्या कुछ असर पड़ेगा, क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को लेकर के, हमारी और आपकी बातचीत को कंट्रोल करने को लेकर के तमाम सारे जो आशंकाएँ हैं वो लंबे समय से जताई जाती रही हैं। बार बार इस पर बात होती है कि क्या सोशल मीडिया पर भी कंट्रोलिंग की जाएगी, क्या सोशल मीडिया पर सरकार जो है वो ग्रिप बढ़ाएगी, क्योंकि सरकार जिस तरीके से चाहती है उससे इतर सोशल मीडिया पर लोग अपनी अभिव्यक्ति के लिए आजाद हैं और सरकार के विरोध में भी मुखरता से बोलते हैं, मुखरता से सरकार से सवाल भी पूछने का काम करते हैं। तो क्या इस विधेयक के माध्यम से ऐसी चीजों पर लगाम लगाने का काम सरकार करेगी? जैसा आप देख पा रहे हैं, आतमजीत सर हमारे साथ मौजूद हैं। आतमजीत सर, बहुत स्वागत है आपका। हम सर सीधे बात करते हैं कि ये जो विधेयक, दूरसंचार विधेयक 2023 जो आ रहा है, क्या है ये विधेयक और क्या कुछ करने जा रही है सरकार?
जी, ये टेलीकम्युनिकेशन अमेंडमेंट बिल है 2023, दूरसंचार विधेयक 2023। इसमें राष्ट्र हित के मामले में, युद्ध की स्थिति में और गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन किसी भी समय किसी भी दूरसंचार कंपनी या उनकी ऑपरेशंस को टेक ओवर कर सकता है। ये मेन इसमें विधेयक में 2023 में अमेंडमेंट है। अब <clears throat> बात यह आ जाता है कि जब आप टेलीकम्युनिकेशन कंपनी का नियंत्रण और प्रबंधन अपने हाथ में लेते हैं तो उससे रिलेटेड जितना डेटा है, किसके पास वो फ़ोन है, कितना दूरसंचार की जो सारी डिटेल्स हैं, पर्सनल डेटा है, वो सारा सरकार के खाते में आ जाएगा। और इसमें जब प्रबंधन की आप बात करते हैं तो क्या पता कि ये दूरसंचार कंपनियों को मान्य किया जाए सरकार द्वारा कि हमें एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए ये डेटा आपका चाहिए कि ये फ़ोन कौन इस्तेमाल कर रहा है, कहाँ इस्तेमाल कर रहा है, क्या डिटेल्स हैं उसकी। तो ये अभिव्यक्ति की आज़ादी और जो कहते हैं कि हमारी जो प्रिवेसी है उस पर इंक्रोचमेंट है इस अधिनियम बिल के थ्रू। इसको प्रबंधन हाथ में लेने और नियंत्रण करने का बिल जो है ये सोमवार को लोकसभा में पेश किया गया। 2022 में भी एक मसौदा पेश किया गया था। उस मसौदे में ये बात आई थी कि जो व्हाट्सएप है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है या टेलीग्राफ है, ये जो ऐप्स हैं, क्या ये दूरसंचार अधिनियम माध्यम से जब अमेंडमेंट्स की जाएँगी तो क्या इसका कंट्रोल भी, क्योंकि ये इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स में आता है, तो क्या इस पे भी सरकार का एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल हो जाएगा, नियंत्रण हो जाएगा? तो विशेषज्ञों का और सरकार के किसी वर्ग का मानना है कि ऐसी चीज़ों पर सरकार का अभी ध्यान केंद्रित नहीं है, पर वो चाहे तो कर सकती हैं। तो एक ग्रे एरिया है। वो कहते हैं कि हम चाहते नहीं कि हम किसी के इंस्टाग्राम अकाउंट में जाएँ, किसी के Facebook अकाउंट में जाएँ, पर जिस तरीके से सरकार ने पेगासस सॉफ्टवेयर की खरीद को छुपाया, जो इसराइल से खरीदी गई, और तमाम लोगों, चाहे वो सिविल सोसाइटी के लोग हों, जर्नलिस्ट हों या ऑपोजिशन पार्टीज़ के लोग हों, उनके फोनों में जो मालवेयर और पेगासस का विश्लेषण पाया गया या उसके कहते हैं फुटप्रिंट्स पाए गए, तो इससे ये संभावना बन जाती है कि ये सरकार आने वाले समय में दूरसंचार अधिनियम बिल के द्वारा आपके फोनों को टैप करने की पूरी अभिव्यक्ति की आज़ादी को कर्टेल करने की पूरी ताकत रखती है। और इस अधिनियम बिल के आ जाने के बाद 2023 के आने के बाद, अब आप का फोन और आपके फोन का डेटा, यहाँ तक कि जो हम पेमेंट्स करते हैं गूगल पे पे या पेटीएम पे या हम वॉइस कॉल्स करते हैं, उसकी उसका डेटा भी जब ये सरकार चाहे उन कंपनी से मांग सकती है, ले सकती है। गूगल पे को लेकर तो काफी सरकार ये कह रही थी कि इसमें ट्रांजैक्शंस जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, जिसमें टैक्स जो है सरकार को राजस्व का कोई फायदा नहीं हो रहा है। तो आने वाले समय में जब ये कंट्रोल सरकार के पास आ जाएगा तो क्या जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस हैं उस पर भी टैक्स लगाने का प्रावधान, क्योंकि सरकार तो भी असेस करेगी कि कितनी ट्रांजैक्शंस ऑनलाइन हो रही हैं, कैसे हो रही हैं, किस जगह ज़्यादा हो रही हैं तो क्या उस पर भी टैक्स लगाने की कोई मंशा सरकार की है या उसको कंट्रोल करने की मंशा सरकार की? तो ये सब चीज़ें भी सवाल हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं हैं, पर विशेषज्ञों का और सरकार के कुछ लोगों का मानना है कि इससे आम आदमी की ज़िंदगी में फ़र्क पड़ेगा और एडमिनिस्ट्रेटिव इंटरफेरेंस से अगर ये आवंटन किए जाते हैं लाइसेंस तो उस पर भी असर पड़ेगा। जी।
जी। सर, एक मामला हम सबको याद है, टू जी स्पेक्ट्रम का मामला किस तरीके से सामने आया, उसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट और ये सारी चीजें, सुप्रीम कोर्ट ने फिर स्पेक्ट्रम पे रोक भी लगाई, उसके बाद भी कुछ चीजें हुई। तो क्या ये जो विधेयक है इसके माध्यम से सरकार जो है इस सारे रोक को बाईपास कर पाएगी या अभी भी ये बाध्यताएँ रहेंगी सरकार के ऊपर?
देखिए 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने शीर्ष अदालत ने के फैसले के बाद स्पेक्ट्रम जैसे संसाधनों को सरकारी आवंटन देने का उन्होंने कहा था कि वो आवंटन नहीं होना चाहिए सरकारी और बाय ऑक्शन होना चाहिए। ऑक्शन बाय ऑक्शन करिए और ऑक्शन में जो भी two G three G spectrum अगर आप ऑक्शन से देते हैं तो उसमें जिसकी ज़्यादा, जिसकी जितनी ज़्यादा बोली होगी उतना होगा। और एक विनोद राय की रिपोर्ट भी आई थी जिसमें कहा था कि कोयले के आवंटन में और टू जी, थ्री जी में इतने करोड़ रुपए का नुकसान हो गया। हालाँकि उसके बाद जब मोदी सरकार आई तो ऐसा कुछ शॉर्टफॉल मिला नहीं कि राजस्व का कितना नुकसान या फ़ायदा होता, पर एक वो रिपोर्ट ऐसी बनाई गई जिसमें यूपीए सरकार पर इल्ज़ाम लग गया कि अपने लोगों को ही ये टू जी, थ्री जी के स्पेक्ट्रम और कोयले के आवंटन, कोयले की खदानों के आवंटन में राजस्व का नुकसान हुआ और जिसके बेसिस पे सरकार 2014 में मोदी सरकार आई और यूपीए की सरकार गिरी। अब टू जी स्पेक्ट्रम को सुप्रीम कोर्ट ने 2012 में गैर संवैधानिक ठहराया और उसको अवैध ठहराया। उसके बाद अगर ये विधेयक आ जाता है और सरकार को एडमिनिस्ट्रेटिवली आवंटन करने की खुली छूट मिल जाती है, अभी तो वो सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की बात कर रही है, सैटेलाइट स्पेक्ट्रम क्योंकि इंटरनेशनल होता है तो उस पर तो एडमिनिस्ट्रेटिवली सरकार आवंटन का काम कर सकती है या कुछ उसके मापदंड दिए जा सकते हैं, पर जो दूरसंचार टेलीग्राफ एक्ट है जिसके अंदर आपका टेलीफोन्स आते हैं और आपकी सारी ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस आती हैं, तो उसमें अगर ये एडमिनिस्ट्रेटिवली इंटरफेरेंस शुरू कर देंगे तो फिर वो दिक्कत आएगी। 2012 में सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला था उसमें आवंटन को कम से कम 100 से ज़्यादा स्पेक्ट्रम के लाइसेंस रद्द किए गए थे जो यूपीए सरकार के द्वारा दिए गए, और उसमें जो अधिकांश थे वो व्यवसायिक व्यवसायिक या मतलब आप कहिए कि बिज़नेस उद्देश्यों से जो स्पेक्ट्रम दिए गए थे तो उसको ये कहा गया कि भाई सरकार का काम नहीं है आवंटन करना, उसका काम है एक इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, ओपन ऑक्शन कराना और उसके द्वारा ही ये सब करना जो है वो किया जा सकता है। पर सैटेलाइट स्पेक्ट्रम के लिए एयरटेल की कंपनी और एलन मस्क की एक कंपनी है और एक अमेजॉन की कंपनी है, वो अभी तक शुरू से ये कहती आई है कि इसका एडमिनिस्ट्रेटिवली करना चाहिए क्योंकि सैटेलाइट का मामला है, इंटरनेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर का इस्तेमाल किया जाता है, इसमें कई कंपनियाँ हैं जो इंटरनेशनली कनेक्टेड नहीं हैं, तो जिसके पास जितना इंटरनेशनल मार्केट में सैटेलाइट कनेक्शंस के लिए कॉन्टैक्ट्स हो या कॉन्टैक्ट पॉइंट्स हो या ऑलरेडी रिलेटेड बिजनेस में हो, तो एयरटेल का वन वेब है, एलन मस्क की अपनी कंपनी है, अमेजॉन की अपनी कंपनी, तो वो चाहते थे कि एडमिनिस्ट्रेटिवली किया जाए और ये जो बिल आया है ये इसी को लेकर आया है। पर इससे क्या आपका जो ओटीटी है, जैसे कि आप ओवर the top जितने प्रोग्राम्स आप ओटीटी में देखते हैं, प्राइम पे, नेटफ्लिक्स पे और टीवी चैनल्स पे, तो क्या ये भी दूरसंचार बिल में अंडर कंट्रोल आ जाएँगे? क्या इस पे भी सेंसर लग जाएगा? ये अभी कुछ चीजें हैं जो क्लियर नहीं है। इनफैक्ट IT मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी का ये भी कहना है कि अगर ये मौजूदा अपने मौजूदा स्वरूप में अगर ये मसौदा पारित हो जाता है और बिना डिस्कशन के इस बिल को शीतकालीन सत्र में अगर ओके कर दिया जाता है, जिस तरीके से 100 एमपी कल आपने देखा लोकसभा राज्यसभा में निकाले गए, तो चर्चा कैसे होगी, किसके साथ होगी? जब सौ सौ एमपी ही ऑपोजिशन के नहीं रहेंगे तो क्वेश्चन our में सवाल कौन पूछेगा और जवाब कौन देगा? तो इसमें कई ऑनलाइन सेवाओं को दो दो रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी और बहुत सारा डेटा, लेन देन के रिलेटेड डेटा, आपका पर्सनल डेटा, आपकी personal Facebook account, Twitter account और यूट्यूब के चैनल जो हम लोग सोशल मीडिया के थ्रू यूज करते हैं अपनी न्यूज कवरेज के लिए, तो क्या हम लोगों पर भी इसका असर पड़ेगा? ये इस बात पे एक प्रश्न खड़ा हो जाता है कि बगैर डिबेट के इतना इंपॉर्टेंट बिल जो है वो पास नहीं होना चाहिए। जी।
जी, तो ये जो इंटरनेट आधारित जितनी भी सेवाएँ हैं, जैसा आपने Facebook, व्हाट्सएप का जिक्र किया, यूट्यूब का जिक्र किया, ये सारी चीजें फिर इस रेगुलेशन में सरकार के अधीन आ जाएँगी और वो जब चाहेंगे उनको रेगुलेट करने कर सकती हैं। जो समस्या अभी सरकार फेस करती है कि लोग मुखरता से अपनी आवाज को उठा पाते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, क्या इसको एक तरीके से कंट्रोल करने वाली बात रहेगी?
देखिए, 2022 का जो विधेयक था उसके मसौदे में इंटरनेट सेवाएँ के अलावा आपकी voice mail, electronics mail, voice, video और डेटा संचार सेवाओं को शामिल करने के लिए स्पष्ट रूप से परिभाषित किया गया था 2022 में। अब ये जो अमेंडेड बिल आया है, विधेयक आया है, इसमें कई चीज़ें क्लियर नहीं है। 2022 में तो उन्होंने कहा था कि आपका डेटा, आपकी ईमेल्स, आपका वॉइस डेटा, आपके वीडियोस और जितना भी टेलीग्राफिक एक्ट में कवर होता है मैसेजिंग के द्वारा या दूरसंचार के द्वारा या ऑप्टिक्स, ऑप्टिक फाइबर्स के द्वारा और वेव्स के द्वारा, तो वो रेडियो वेव्स के द्वारा, तो वो सब उसमें परिभाषित होगा। पर अभी जो ये नया बिल आया है उसमें सिर्फ़ सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की बात की गई है। जो दूरसंचार संहिता के अंदर जो स्पेक्ट्रम आता है, जैसे two G, three G, four G या फाइव जी है, उसकी सर्विसेज़ जो हैं उनको परिभाषित नहीं किया गया है। पर आपको पता है कि जब ये बिल पास हो जाएगा तो उसका फाइनल जब वो बनाएँगे, रूल्स बनाएँगे, तो उसमें उस सेंटेंस को डाल सकते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि संसद में पेश किया विधेयक का संस्करण और बाद में जब वो इंप्लीमेंट किया जाएगा, जब उसका लॉ बनेगा, तो दूर संचार सेवाओं को पिछली परिभाषा में जैसे मैंने आपको बताया, जो डेटा है आपके वॉइस मेल का, आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडियाज का, आपका ईमेल का, आपकी ट्रांजैक्शंस का, वो और ओटीटी की सेवाएँ जो आप ले रहे हैं ओवर द काउंटर की, वो क्या फिल इन द गैप किया जाएगा? ये अभी तक जो है ये बातें क्लियर नहीं है।
मतलब
और इसमें मैं आपको एक और बात बता दूँ कि अगर ये बिल पास हो जाता है सैटेलाइट स्पेक्ट्रम का, और उसमें अगर आप दूसरी सेवाएँ जो हैं टेलीग्राफ की या टेलीफोन की दूरसंचार सेवाएँ भी उसमें डाल देते हैं, तो एडमिनिस्ट्रेटिवली और सरकार के पास पूरा एक तंत्र आ जाएगा जिससे वो कभी भी कैसे भी किसी को भी पकड़ सकते हैं या उनका डेटा जो है वो निकाल सकते हैं। अब वो सरकार के पास वो डेटा कितना सेफ है
जी आ, मैं एक चीज मैं और जोड़ दूँ सर, मैं इसमें एक चीज जोड़ना चाहता हूँ, जो ट्रांजेक्शन की आप बात कर रहे थे, तो क्या ये हर तरीके की ट्रांजेक्शन पर भी नजर रखी जा सकती है?
तो ये तो मैं नहीं कह सकता। इससे ये जरूर होगा कि जी, जी।
और दूसरा डेटा की जो आप बात कर रहे थे, मेरे सवाल भी था मेरे मन में कि क्या जो डेटा सुरक्षा की चीजें बार बार खबरें आती हैं बहुत सारे कि इतने करोड़ लोगों का जो डेटा है वो लीक हो गया, इतने लोगों का डेटा जो है तमाम मार्केटिंग कंपनियों को बेच दिया गया, इस तरीके की जो खबरें आती हैं, क्या इस पर भी कुछ प्राविधान करने का है इस, इस विधेयक में? कुछ इस पर भी डेटा सुरक्षा का कुछ इंतजाम किया जा रहा है इस विधेयक में?
जैसे ये टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 है तो ये खाली स्पेक्ट्रम एलोकेशन, चाहे वो सैटेलाइट स्पेक्ट्रम एलोकेशन हो या टेलीग्राफी या टेलीफोन की स्पेक्ट्रम एलोकेशन हो, उसी के लिए है। पर ये जरूर है कि अगर इसको आप कंपेयर करें, जैसे आधार डेटा है या जनधन अकाउंट का डेटा है 104 करोड़ लोगों का डेटा डार्क वेब पे अवेलेबल है और उस पर अभी तहकीकात चल रही है ईडी सीबीआई की इंक्वायरी चल रही है कि वो डेटा डार्क वेब पे कैसे पहुँचा। पिछले कुछ दिनों में पाँच या छह लोगों को अरेस्ट भी किया गया है जिनके पास वो डेटा था, वो डेटा उनके पास पहुँचा कैसे, किन सर्वर्स में वो डेटा चोरी किया गया, इस पे अभी कोई खुलासा नहीं आया है। पर आपका ये शक शुबा बिल्कुल ठीक है कि अगर ये डेटा सैटेलाइट कम्युनिकेशन का या टेलीफोन संचार, दूरसंचार डेटा अगर सरकार के एडमिनिस्ट्रेटिव हाथों में आ जाएगा तो सरकार तो पहली बात तो दूरसंचार कंपनियों से एक फीस भी लेगी उसको एडमिनिस्ट्रेशन को देने के लिए, तो एक लाइसेंस राज की भी अवधारणा हो गई इसमें कि सरकार अगर एडमिनिस्ट्रेटिवली रिस्पॉन्सिबल है तो जब तक वो आपको एडमिनिस्ट्रेटिवली अलाउ नहीं करेगी आप दूरसंचार कंपनी चला ही नहीं सकते। और अगर आप उसके लाइसेंस की फी नहीं देंगे तो वो टेक ओवर का भी पूरा अपॉर्चुनिटी रखती है। या आपकी टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को अगर आप उसकी फीस नहीं दे सकते सरकार की तो आपसे छीन कर दूसरी कंपनी को भी दे सकती है, तो उसमें मोनोपोली सिचुएशन भी बना सकती है। हो सकता है दो ही दूरसंचार कंपनियाँ रह जाएँ, बाकी सब छोटी छोटी कंपनियाँ खत्म हो जाएँ, उनको स्पेक्ट्रम ही ना मिले तो करेंगे क्या वो। तो ये एक चीज है। और डेटा डेफिनेटली जो है उस पर खतरा है, क्योंकि जैसे आप गूगल पे पे पेमेंट करते हैं, पेटीएम पे पेमेंट करते हैं, तो आपको ओटीपी और उस पेमेंट की डिटेल्स मैसेज के द्वारा आती हैं और वो मैसेज में दूरसंचार कंपनी इन्वॉल्व होती है, टेलीकॉम कंपनी इन्वॉल्व होती है, आपका सिम इन्वॉल्व होता है, चाहे आपके पास एयरटेल का सिम है, जियो का सिम है, वोडाफोन का सिम है, तो दूरसंचार कंपनी के बगैर तो ये ऐप्स चल ही नहीं सकती, पेमेंट ऐप्स, कि जिसको आप पेमेंट कर रहे हैं या जिससे आप पेमेंट ले रहे हैं, चाहे वो स्कैन के थ्रू ले रहे हैं या फोन नंबर से ले रहे हैं, तो वो ओटीपी और मैसेज के माध्यम से ही आपके अकाउंट से पैसा कटता है। तो जब एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार की हो जाएगी तो कितनी पेमेंट किसको जा रही है, कहां जा रही है, क्या जा रही है, आपके सारे मैसेजेस सरकार की जो संस्थाएँ वो रीड कर सकती हैं। और आने वाले समय में हो सकता है उस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए आप पे टैक्स भी लगाया जाए कि आज से गूगल पे और पेटीएम की फीस लगेगी, एक परसेंट की या दो परसेंट का सेस लगेगा, क्योंकि अभी तक तो आपके ट्रांजैक्शन फी नहीं लगती है, आपके अकाउंट से पैसा कटता है या आपके अकाउंट में पैसा कोई देता है तो वो अकाउंट में पूरा पैसा आता है। बैंकिंग चार्जेस बैंक लगाता है, पर ये ऐप्स का कोई चार्ज तो है नहीं, पर एडमिनिस्ट्रेटिवली अगर सरकार इसमें इन्वॉल्व हो जाएगी तो हो सकता है आपको एक फी भी देनी पड़े। और डेटा का खतरा तो रहेगा, क्योंकि जहाँ जहाँ एडमिनिस्ट्रेशन सरकार करेगी वहाँ वहाँ डेटा लीक का खतरा, उस डेटा का डार्क वेब पे अवेलेबल होना, उस डेटा का बिकना, तमाम तरह की अनसोलिसिटेड कॉल हम सबको रोज आती हैं।
जी।
पचास से सौ कॉल हर आदमी को आती है। लोन ऐप्स हो या कोई खेलो ऐप हो या कोई इंटरनेशनल कॉल हो जो आपके फोन से आपका डेटा निकाल के आपका पैसा निकाल ले, तो ये खतरा तो सबके बना ही हुआ है। तो उस केस में क्या लोग अब ऑनलाइन पेमेंट्स, जिसको डिजिटल इंडिया का नाम देकर ये कहा गया कि डिमोनेटाइजेशन के बाद कि आगे आने वाले समय में डिजिटल रुपया ही चलेगा, डिजिटल इंडिया ही चलेगा, तो क्या इन विधेयकों से डिजिटल इंडिया को खतरा मिलेगा, खतरा पहुंचेगा? क्या लोगों का अविश्वास बढ़ेगा इन डिजिटल पेमेंट से? तो ये सवाल खड़ा हो जाता है। जी राम प्रकाश जी।
जी, निश्चित तौर पे ये सवाल बहुत बड़े हैं क्योंकि डेटा सुरक्षा का मामला बहुत लंबे समय से चल रहा है, बहुत सारी बहसें होती है, लेकिन कुछ कंक्लूड हो नहीं पाता है। हालाँकि इन सबके बीच में ये बहुत अहम होगा कि अगर सरकार इस तरीके का विधेयक पास करा लेती है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जहाँ पर अभिव्यक्ति की आज़ादी है उन पर कंट्रोल होता है, तो निश्चित तौर पर ये देश के जो आम नागरिक हैं उनके लिहाज से बहुत मुफीद चीज नहीं होगी। अब इस पर विपक्ष, जब पूरा विपक्ष सदन के बाहर है तो कुछ कर सकने वाली स्थिति में तो वैसे भी नहीं दिख रहा। और बिना चर्चा के बिल पास होने का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि उस बिल की जो, जो डार्कर साइड है वो हमारे और आप तक नहीं पहुँच पाती है, और उसका प्रयास हमने यहाँ पर आज किया। बहुत बहुत धन्यवाद आतमजीत सर इन जानकारियों के लिए आपका।